तो आज हम करेंगे idiom का पार्ट सिक्सटीन। पहले idiom पे चलते हैं। तो पहला है at ends of one rope, ठीक है, at ends of one's rope मतलब एक की खुद की लिमिट या एबिलिटी, क्षमता जिसे कहते हैं, ठीक है, एट वंस लिमिट और एबिलिटी। नेक्स्ट है ऑन वंस लास्ट लेग, इसका मतलब होता है very tired, near to death, जब आप एग्जॉस्ट हो जाते हो, ठीक है। ऑन द लाइन, इसका मतलब होता है in danger of being lost, ठीक है, कहते हैं ना ये चीज़ दाव पे लगी है, ठीक है, दाव पे मतलब अब या तो आपका लकी डे हो तो आप जीत जाओगे, otherwise you lose it. Next देखते हैं फॉर अ सॉन्ग, मतलब होता है cheaply at a very discount, at a very heavy discount, ठीक है, कहते हैं ना आपको ये चीज़ मिल जाएगी, आप गाना गा दो। तो नेक्स्ट है make a splash, that means sudden success, ठीक है। नेक्स्ट है किक अप वंस हील्स, ठीक है, मतलब होता है टू सेलिब्रेट, ठीक है। Paint the town red, paint the town red मतलब होता है सेलिब्रेट करना, ठीक है, घूमना फिरना, सेलिब्रेट करना, तो गो आउट एंड एंजॉय और celebrate. Toot one's own horn, toot one's own horn का मतलब होता है अपने अचीवमेंट के बारे में बताना लोगों को, ठीक है, जैसे कहते हैं self boasting, to talk about one self और वंस अचीवमेंट, ठीक है, कि आप बड़े प्राइडली बताते हैं ना कि हमने ये करा है, तो टू टॉक बोस्टफुली, ठीक है। Get the jump on someone, get the jump on someone का मतलब होता है एडवांटेज लेना किसी का, ठीक है। पुल स्ट्रिंग्स, पुल स्ट्रिंग्स मतलब जितने भी आपके जानकार हैं उनका यूज़ करना, जितने भी आपके इन्फ्लुएंस है, कहते हैं ना अभी रुक अभी रुक अभी बताता हूँ फ़ोन करके, तो जो फ़ोन करके जिसको बोलता है ना वो उनका इन्फ्लुएंस यूज़ कर रहा है, that means he is pulling strings. तो यूज़ योर इन्फ्लुएंसेस जिस जिसको आप जानते हो। नेक्स्ट है spread one self too thin, इसका मतलब होता है बहुत सारे काम करना एक साथ और कुछ भी अच्छा नहीं करना, ठीक है, कहते हैं ना लॉट ऑन माय प्लेट, तो बहुत सारा प्लेट में है बट वो एक भी चीज़ ठीक से नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। डक सूप, इसका मतलब होता है वेरी इजी, ठीक है। If shoe fits wear it, इसका मतलब होता है एडमिट द ट्रुथ, सच्चाई को स्वीकार करना।
Different strokes for different folks, that means everyone has different taste और इंटरेस्ट, सब अलग अलग होते हैं तो हमें जज भी नहीं करना चाहिए। एनीवे ये तो ऑफ टॉपिक था, बट ये है डिफरेंट स्ट्रोक्स और डिफरेंट फोक्स, मतलब सबके अपने अपने डिफरेंट टेस्ट और प्रेफरेंसेस होती है। One's bark is worse, worse than one's bite, ठीक है। तो ऑब्वियसली ये वही वाला हिसाब किताब है कि जो बारह बादल गरजते हैं बरसते नहीं हैं, और जो कुत्ता भौंकता है वो काटता नहीं है। और यहाँ पर लिखा है काटना वर्स होता है भौंकने से, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, someone is not as unpleasant और फ्राइटनिंग एज दे सीम्स। जो भौंक रहा है वो इतना डरावना नहीं है जितना वो दिख रहा है, ठीक है। तो वो ये someone is not as unpleasant और फ्राइटनिंग एज दे सीम्स। तो बार्किंग डॉग सेल्डम बाइट, जो भौंकते हैं वो काटते नहीं हैं अक्सर। Eyes are bigger than one stomach, तो बहुत सारा खाना ले लेना जितना आप खा सको। थ्री इडियट का जो सीन है शादी वाला उसको आप रिकॉल कर पाओगे, ठीक है। तो take more food than one can eat, ठीक है। Put one's money where one's mouth is, तो वो करना रादर देन जस्ट टॉकिंग, तो to do something rather than just talk about it, ठीक है। अबाइड बाय, इसका मतलब होता है बी फेथफुल, जैसे कहते हैं ना abide by the rules, rules को फॉलो करो तो आप फेथफुल हो आप, ठीक है, फेथफुल। अबव बोर्ड का मतलब होता है ऑनेस्ट, जो सच्चा है, ईमानदार है, फेयर है। एप्पल पाई ऑर्डर, इसका मतलब होता है इन परफेक्ट ऑर्डर, ठीक है। एक idiom होता है एप्पल ऑफ द आई, ठीक है। तो नेक्स्ट है एक्स टू ग्राइंड, इसका मतलब होता है सेल्फिश मोटिव, ठीक है। All and sundry, all and sundry का मतलब होता है एवरी वन, ठीक है। नेक्स्ट है at the bottom of, that means real cause, कहते हैं ना इसका बॉटम क्या है, रियल कॉज क्या है, at the bottom of it, इसकी गहराई तक जाओ, ठीक है। ऑल इन ऑल का मतलब होता है पावरफुल पर्सन। तो नेक्स्ट है at the back of, at the back of का मतलब होता है बिहाइंड, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।